तो फाइनली हीरो कंपनी का डेस्टिनी 125 scooter इंडियन मार्केट में लॉन्च हो चुका है और इस न्यू मॉडल में हमें काफी कुछ चेंजेस देखने को मिल जाती है। तो कौन कौन से चेंजेस आपको scooter में देखने को मिलेगी, सारा कुछ के बारे में इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो 2024 के अंदर अगर आप भी 125 सीसी का कोई एक scooter खरीदने की प्लान कर रहे हो तो ये scooter आपको पसंद आ सकती है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसे और नए वीडियोस के लिए चैनल को SCRIBE भी कर दें ताकि आपको हमारे ऐसी वीडियोस मिले सबसे पहले। तो सबसे पहला जो चेंज आपको scooter मिलेगा वो इसका हेडलाइट में है। इसमें आपको ऑल न्यू एलईडी हेडलाइट देखने को मिल जाती है, साथ ही डीआरएल्स भी आपको बिल्कुल न्यू डिजाइन का देखने को मिल जाएगी। साथ ही इसका जो फ्रंट एप्रॉन है इसको भी पूरी तरीके से चेंज कर दिया गया है। अब आपको इसका फ्रंट एप्रॉन में एच शेप का क्रोम के फिनिश देखने को मिल जाती है और इसके कारण scooter का जो लुक्स है काफी ज्यादा प्रीमियम लगती है। और अगर आप scooter का व्हाइट कलर लेते हो तो यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश देखने को नहीं मिलेगा, उसके जगह पे आपको ब्रोंज कलर का फिनिशिंग देखने को मिल जाएगा जो कि देखने में अच्छी लगती है। साथ ही कलर ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे आपको टोटल पांच कलर ऑप्शन देखने को मिल जाती है और वेरिएंट्स की अगर बात करें तो टोटल तीन वेरिएंट आपको scooter में देखने को मिल जाएगी, वी एक्स, जेड एक्स और जेड एक्स प्लस। और इन तीनों वेरिएंट में आपको अलग-अलग फीचर्स देखने को मिल जाती है। साथ ही इसका जो इनर पार्ट है ये आपको टॉप एंड मॉडल में कलर देखने को मिलेगा, वहीं पे इसका जो बेस मॉडल है यहाँ पे इनर पार्ट जो है वो आपको ब्लैक कलर का देखने को मिल जाती है। साथ ही नेक्स्ट जो बड़ा चेंज आपको scooter में मिलेगा वो इसका टायर साइज में है। पहले जो डेस्टिनी 125 scooter आती थी वहाँ पे आपको 10 इंचेस के रियर और फ्रंट दोनों व्हील्स देखने को मिलती थी, तो बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आता था। तो इसीलिए अभी आपको इस न्यू मॉडल में 12 इंचेस के टायर्स देखने को मिल जाती है। आगे में आपको मिलती है 90 बाई 90 12 इंचेस के टायर्स और रियर में आपको मिल जाती है 100 बाई 80 12 इंचेस के टायर्स। साथ ही ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको आगे के व्हील में डिस्क ब्रेक का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है अगर आप टॉप एंड वेरिएंट लेते हो। और इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो पहले जैसे ही है, उसमें कोई भी चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलते हैं। 124.6 सीसी का four stroke air cooled B S six F I engine आपको scooter में मिल जाती है और इस इंजन का मैक्सिमम पावर है 9 बी एच पी का और 10.4 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क ये इंजन निकालती है। साथ ही सस्पेंशन की बात करें तो वो भी पहले की तरह है, फ्रंट में आपको डुअल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाती है और रियर में आपको मिल जाती है सिंगल हाइड्रोलिक एडजस्टेबल सस्पेंशन। अब नेक्स्ट चेंज की बात करें तो यहाँ पे आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाती है इस न्यू मॉडल में। पहले जो है part analogue part digital instrument cluster मिलती थी, लेकिन अभी आपको इस scooter में फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल रही है और इसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाती है। इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, साथ ही टर्न बाय टर्न नेविगेशन का ऑप्शन भी देखने को मिल जाती है। लेकिन ये सारे फीचर्स जो है सिर्फ आपको मिडिल और टॉप एंड वेरिएंट में मिलेगा, बेस मॉडल में आपको ये सारे फीचर्स देखने को नहीं मिलती है। बेस मॉडल में आपको वही पुराना डिजिटल एनालॉग वाला जो सिस्टम है वही देखने को मिलेगा। इसके अलावा इसका नेक्स्ट चेंज की बात करें तो यहाँ पे scooter का जो इंडिकेटर लाइट्स है ये ऑटो ऑफ फंक्शन के साथ आती है, यानी 15 सेकेंड्स बाद जो है इंडिकेटर ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाती है, जो कि अभी रिसेंटली टी वी एस जुपिटर 110 जो सीसी scooter लॉन्च हुई थी उसमें भी दिया गया था। तो ये फीचर आपको scooter में भी देखने को मिल जाती है। बाकी आपको अभी scooter में लंबी सीट देखने को मिलती है, पीछे की तरफ बैकरेस्ट भी दिया गया है, लेकिन बैकरेस्ट का डिज़ाइन जो है थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है पहले से। साथ ही scooter में जो अंडर सीट स्टोरेज है वहाँ पे आपको एलईडी लाइट भी देखने को मिल जाती है। फ्रंट में आपको मिल जाती है ग्लव बॉक्स और यूएसबी चार्जिंग सॉकेट भी scooter में मिल जाती है। साथ ही आपको scooter में जो साइड पैनल्स मिलती है वो भी पूरी तरीके से चेंज कर दी गई है। तो एक न्यू रिफ्रेशिंग लुक के साथ आपको अभी डेस्टिनी 125 scooter देखने को मिल जाएगी। तो ये थे सारे फीचर्स जो कि आपको ऑल न्यू डेस्टिनी 125 scooter में देखने को मिल जाती है। वैसे आपको ये scooter कैसा लगा कमेंट पर ज़रूर बताइए, और अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को SCRIBE भी करके जाइए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.